हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव पटेल। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे कि जो चेक बाउंस के मामले होते हैं, क्या उनको हम 420 आईपीसी के तहत भी दर्ज करवा सकते हैं कि नहीं। दोस्तों, पराक्रम में लिखित अधिनियम यानी नेगोटिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 की धारा 138 के अनुसार अगर कोई व्यक्ति ऐसे बैंक खाते का चेक देता है जिसमें भुगतान के लिए पर्याप्त राशि नहीं होती है, इसके कारण वह चेक अनादृत हो जाता है यानी बाउंस हो जाता है, तब ऐसे खाते धारक को दो वर्ष का कारावास या फिर जो चेक राशि के दुगने का जुर्माना या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। लेकिन नेगोटिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की जो धारा है 138 के अलावा कम रकम या फिर शून्य राशि वाला चेक देने वाले व्यक्ति पर भारतीय दंड संहिता 1860 की जो सेक्शन है 420 यानी 420 छल का आपराधिक मामला भी बन सकता है कि ऐसे व्यक्ति को आईपीसी की धारा 420 के तहत भी दंडित किया जा सकता है। दोस्तों, इसके लिए केरल हाई कोर्ट का एक महत्वपूर्ण जजमेंट है, मैं आपको बताता हूँ। चेक बाउंस का जो महत्वपूर्ण जजमेंट है वो बी एल एम चेरी बनाम एन ए मार्टिन का था। उक्त मामले में जो केरल का उच्च न्यायालय था, उन्होंने यह अभी निर्धारित किया था, यानी उनका डिसीजन था कि किसी भी बैंक का चेक बाउंस होने मात्र के आधार पर भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी 1860 की धारा 420 छल का अपराध नहीं होता है, जब तक यह साबित ना किया जाए कि चेक जारी करने वाले व्यक्ति को यह ज्ञात था कि उसके खाते में चेक पर अंकित मूल्य की धनराशि जो है वो उपलब्ध नहीं है। साधारण, यदि हम साधारण शब्दों में कहें तो चेक देने वाले व्यक्ति ने जानबूझकर ऐसे बैंक खाते का चेक दिया है जिस खाते में वह राशि नहीं रखता है, एवं जो परिवादी को यह साबित करना होगा कि उसका खाता पहले से ही शून्य रहा है, तभी भारतीय दंड संहिता 1860 का जो सेक्शन है 420 वो लागू होगा। अन्यथा नेगोटिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 की जो सेक्शन है 138 वह ही लागू होगी। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।